साथ यो ये questions आपके सभी exams के लिए चाहे कोई भी state level का exam हो जैसे की UP police, बिहार police, MP police, SSC GD, MTS, CGL, CHSL, railway का कोई भी exam हो, BR police, BSSC, JSSC, कोई भी सिचक भरती की आप तयारी कर रहे हो, सभी प्रकार के exams के लिए ये class जो है आपके लिए महत्कुन होने वाला है, तो अन तक आपको देख लेना है, बहुत ही important questions मैंने aid किया है, तो चलिए बिना देरी किये शुरू करते हैं, आप सभी साथियो class को एक like और दोस्तों के साथ share कर देना, और अगर आप में से कोई भी साथ ही नए है, तो चैनल सब्सक्राइब लेके, बेल आइकेन को अन कर लिजेगा, चलिए तो देखते हैं, जो question आपसे पूछे जा सकते हैं, वही questions करवाएंगे, टोटल 30 question मैंने इस class में लिया है, और इस से बाहर आपको पेपर में question नहीं पूछे जाएंगे, तो पहला question आपके screen पर है, राम मंदिर का भूमी पूजन कब हुआ था, तो साथियो ध्यान दीजे, राम मंदिर का भूमी पूजन कब हुआ था, ये आपसे पूछा जा रहा है, बहुत ही महत्पुन प्रशने हैं, तो याद राम मंदिर का भूमी पूजन जो है न, ये 2020 में हुआ था, कब तो 5 अगस्त 2020 को, और भूमी पूजन किषने किया था, तो परदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये भूमी पूजन कराया गया था, 5 अगस्त 2020 को, ठीके, आगे दिखिए next question है, कौन सी नदी अगर आपसे पूछे किस नदी के किनारे पर इस्तित है, तो आप क्या बताओगे, सर्यू नदी के किनारे पर, ठीके, तो राइट अंसर होगा, सर्यू नदी, option number A, next question दिखिए, स्री राम की जन्म भूमी अईध्या को, और किस नाम से जाना जाता है, तो दियान से option number B, साकेत, अध्या का ये पुराना नाम है, प्राचिन नाम है, साकेत, आपको याद रखना है, आगे दिखिए, next question है, राम मंदिर की उचाई कितनी होगी, ध्यान से दिखना, राम मंदिर की उचाई कितनी होगी, ये पूछा जा रहा है, तो साथियो नए राम मंदिर की उचाई जो है, वो कितने फीट है, ये ही पूछा जा रहा है, तो याद रखना सभी बहुत ही मादपन प्रश्न है, 161 फीट साथियो देखना, 161 फीट जो है, राम मंदिर की कुल उचाई है, आपको बता दे इसके बारे में, तो देखिए, मंदिर की लंबाई जो है, पु पूछे, तो 380 फीट है, और चोड़ाई है, 250 फीट, किलियर है, आगे देखिए, राम मंदिर में कितने खंभे हैं, ये भी बहुत ही महत्पुन प्रश्न है, वेरी वेरी इंपोर्टेंट, तो देखिए गा, नए राम मंदिर में कुल कितने खंभे हैं, तो याद रखना, 39 32, थीख department, 392 खंबे हैं सातियो, ओप्षेन नबर ए करेक्ट होगा, नेक्स्ट राम मंदिर में कितने मंडप होंगे, देखिए, ये वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोश्चन है, राम मंदिर में कुल कितने मंडप होंगे, तो याद रखना, 5 मंडप होंगे, आप्षेन नमब मंडप होगा एक प्राथना मंदफ होगा और एक स Bailey there तोटल पांच मंदफ होंगे याद रखना हो ये स्ट कोर्शिटन है ने नमनल हितमे से कौन अउध्या में राम मंदिर का निर्मान कर रहा है तो ध्यान पिछली 16 पिडियो से मंदिर बनाते आ रहे हैं इनका फोटो आप लोग यहां देख सकते हैं यही है चंद्रकांत संपुरा जो कि अध्या मंदिर के अध्या में राम मंदिर के कौन है वास्तुकार है आगे दिखिए नेक्स्ट है देखिए यहां पर आपको बता दे वास्तु संपुरा परिवार के चंद्रकांत संपुरा निखिल संपुरा और आसिस संपुरा है ठीके आगे दिखिए राम मंदिर का निर्मान किसके द्वारा कराया जा रहा है तो दियान से दिखिएगा राम मंदिर का निर्मान ये किसके द्वारा कराया जा रहा है तो याद रिखि एलन टी यानि लार्सन एंटूब्रो के द्वारा कमपनी अगर पूछे तो लार्सन एंटूब्रो आपको याद रखना है आगे दिखे नेक्स्ट कोर्ष्चन है राम लला की प्रान प्रतिष्ठा किस तिथी को होगा बहुत ही महत्पुन प्रस्ण है यह प्रस्ण आपसे आगे दिखिए अल्दर कोर्ष्चन है राम लला की प्रान प्रतिष्ठा का सुब महरत कितने समय का होगा यानि राम लला की जो प्रता प्रतिष्ठा होगी उसमें कितना वक्त लगेगा 240 सेकंड 84 सेकंड 84 24 सेकंड आपको याद रखना है इसके बारे में डिटेल में आपको बता देते हैं तो देखिए राम लाला की प्रता प्रतिश्था के लिए जो है ना 84 सेकंड का सुब मुहरत निकाला गया है यह समाई 22 जनवरी 2024 को दोपहर में 12 बजकर 29 मिनट ठीक है 29 मिनट 8 सेकंड से लेकर 12 बजकर 30 मिनट और 32 सेकंड तक होगा यानि टोटल कितना हुआ यहां 84 सेकंड यह चीज़ याद रखना है आपको आगे दिखिए नेक्स्ट कोस्टेन है राम मंदिर परिसर के चारो कोनों में क्या होगा तो दि पर राइट होगा चार मंदिर और वो चार मंदिर कोन कोन से होंगे तो देखो राम मंदिर के चारो कोनों पर चार मंदिर होंगे जिनमें सुर्य देव देवी भगवती गनेश भगवान और भगवान सीव को समर्पित होंगे उत्री भूजा में मा अन्नापुर्णा का मंद सब्सक्राइब आदऊ-ध्या की विवादित-खूमी से कौन सी एतिहासि घटना जुड़ी है तो देखना करिक्टा अएगा बापरी मस्ग बिध्वन्स ऑप्शन नंबर से करिक्ट होगा बापरी मस्ग बिद्वन्स ज्याद रिखिए आज़ दीखे नेक्स्ट कोस्टेन विबाद फैसला ठीक है अयुद्या विबाद फैसला बाद राम मंदिर सिला नियास को कुल कितने दिल लगे तो देखो करेक्ट आएगा तीस साल आठ महने और 27 दिन ऑप्शन नमबर एक करेक्ट हो जाएगा आगे दिखिए अयुद्या किस राजमेश्थी थे सिंपल प्रदेश्थ यह उच्छाई कितनी है तो उसकी उचाई पूछा जा रहा है कितना है तो याद रखना 51 इंच देखिए राइट नमबर भी 51 इंच आये इसके बारे में आपको बता देते हैं तो देखिए यह जो मुर्ती है जैपूर के एक मुर्तिकार द्वारा तयार की ग अध्या पहुच गई है राम मंदिर का निर्मान काफी जो रो सोरो से हो रहा है ऐसे में लोग राम लला की मुर्ति दिखने के लिए भी काफी जादा उत्सुक हैं जो कि 22 22 जन्वरी को ही भव्यदर्शन होंगे राम लला की आगे दिखीगा ध्यान से अगला question है अध्या में 22 जन्वरी 2024 को जलाई जाने वाली अनोखी अगरवत्ति जो होगी वो कितने फीट लंबी होगी ये भी question बहुत ही important है तो दिखिए अध्या में 22 जन्वरी 2022 को जलाई जाने वाली जो अनोखी अगरवत्ति होगी वो कितनी फीट लंबी होगी तो याद रखना correct आएगा 108 साथ ही 15 से 20 किलोमीटर तक की एरिया में इसकी सुगंध जाएगी यानि देखिए यह जाके मंदिर में जलेगा और 15 से 20 किलोमीटर तक महकेगा और 45 दिनों तक यह जो है जलता रहेगा याद रखना और साथ हो यह जो अगरवत्ति है इसको गोबर गाई के सुद्ध गाई क साथ तो देखे और जिए यह वजन है इस अगरवत्ति का और इसका निर्मान जो है यह गुजरात में किया गिया है यह आपको याद रखना है आगे लेका बभर कि इस kalkows को है सिंपल सा कोश्चन है इसका आंसर में नहीं बताऊंगा आप लोग कमेंट वोक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि बाबर किस वन्स का था लोदी मुगल खुर दिया खिल जी चली आगे दिखते हैं नेक्स्ट कोश्चन है देखें बाबरी मस्जिद तोड़ी गई थी उस समय होती है अच्छा कुश्चन है तो अध्या राम मंदिर विवाद की जो सुनवाई है वो कितने दिनों तक चली थी तो याग रिखीगा 40 दिनों तक साथियो अप्सन नंबर भी राइट अंसर होगा 40 दिनों तक साथियो अगर आप लोग ने क्लास को लाइक नहीं किया है तो बुरा नहीं होता है देखिये नेक्स्ट कोस्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला कोस्चन है अध्या विवाद का फैसला सुनाने में सामिल जजों में नियाइधिस रंजन गोगई के अलावा चार जज और कौन-कौन थे तो वह ध्यान से दिखीगा अध्या विवाद क जो फैसला है कुल मिलाकर पांच जजों ने सुनाया था ठीक है तो इसमें तो एक जज आपके रंजन गोगई जी थे और कौन-कौन से चार अन्य जज थे तो देखिए उपयोग सभी एक तो नियाइधिस डिवाई चंद्र चूड थे ठीक है एक नियाइधिस सरद अर्वि किया था मीर बकी के द्वारा देखिए बाबरी बस्जित का निर्मान जो है मीर बकी ने किया था और कब तो साथ हो 1528 में ऑप्शन नमबर से याद रखना 1528 आगे दिखिए अध्या विबाद में सुप्रिम कोट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया था तो अध्या विब आएगा अयुद्या में याद रिखिए अयुद्या आगे दिखिए उत्तर प्रदेश के वरतमान में मुख्यमंत्री कौन है तो दिखिए उत्तर प्रदेश राज के वरतमान में मुख्यमंत्री है योगी आधित त्यनाथ जी ओप्शन नमबर भी करिक्ट होगा साथ यो आ अनुच्छे दियानी आर्टिकल के तहत अयुध्या की बिबादिद 2.77 एकड जमीन पर मंदिर के लिए केंद्र सरकार को ट्रस्ट बनाने एब मुस्लीमों को 5 एकड भूमी मस्जिद निर्मान हेतु अवंटित करने के आदिस दिये तो इसका करिक्ठ होगा साथियों याद र करिक्ठ रोगा फैजाबाद याद रिखीगा आगे दिखीगा दिखिए बर्स 2018 में उत्तर प्रदेश राज के मुख्यमंद्री योगी आदित त्यनाथ ने फैजाबाद जिले का नाम परिवर्तित कर अध्या कर दिया ठीक है अध्या का पेरानिक देखे पुरानिक बाबरी मस्जीद है इसका धांचा जो है यह कब तोड़ा गया था तो दिखना ध्यान से करिक्ठ राएगा छे दिसंबर 1902 में अंतिम कुष्चन है आज की इस क्लास का बर्स 1992 में बाबरी मस्जीद दोड़ी गई उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे तो याद रिखे का कल्यान सिंग ठीक है कल्यान सिंग तो साथ यह बहुत ही महत्पुन प्रश्न थे आयुद्या के राम मंदिर से संबंधित आपको प्रश्न कैसे लगे हैं कमेंट बॉक्स में बताना और अगर पसंद आया है तो प्लीज आप लोग कम से कम जो है ना इस वीडियो को अपने तीन साथियों के साथ जरूर शेयर करना अपने तीन दोस्तों को जरूर शेयर करना क्योंकि साथियों आप लोग शेयर करोगे तो उनके पास भी यह जानकारी पहुंचेगी और आप लोग भला करोगे दूसरों का तो आपके साथ भी भला खर्बुरा नहीं होगा भला ही हो तो साथियों काभी मेनत के साथ आपके लिए क्लासेस लेकर आते हैं तो उनको लाइक शेयर करा करिए चैनल के अंदर बहुत ही इंपोर्टेंट क्लासेस चल रहे हैं अभी पुलिस SSC GD के लिए ता आप लोग डेली देखा करिए क्लास को एक लाइक और शेयर जरू कर देना क क्रमेंट बॉक्स में बताना आपको क्लास कैसा लगा है चलिए तो साथियों मिलते हैं आप सभी से नेक्ट्ट वीडियो में तब तक के लिए सभी को जैसरी डाम